इस ट्रेलर को देखने के बाद सव प्रतिशत इमोशनल हो जाएंगे इस ट्रेलर में साफ नजर आ रहा है कि ये एक बच्चे और माबाप के रिष्टे से जुड़ी एक बेहत दिल्चस्प कहानी है इस फिल्म में प्रियंका चोपड़ा के साथ मुख्य भूमिका जिस पर संस और क्लेर डांस है बता दे कि इस फिल्म के ट्रेलर में दिखाया गया है कि एक छोटा सा बच्चा जो की लड़का है पर उसको राजकुमारी बनने और एक लंबी चोटी रखने का सौक है इस तरह की हरकतें देखकर उनके माबाप को बच्चे को लेकर काफी कंप्यूजन हो जाता है और उसके बारे में काफी चिंता करने लगते है कि आखिर उसकी इन हरकतों का कारण क्या हो सकता है इस बात को लेकर चिंतित माबाब बच्चे का जेंडल की जाच भी करवाते हैं इस ट्रेलर में प्रियंका चोपणा की भी थोड़ी सी जलक नजराती है जहां वो बच्चे से उसके बारे में बातें कर रही होती है इस फिल्म का प्रीमियर 2018 के दौरान हुआ था और प्रियंका चोपणा ने फिल्म से समबन्धित कई पोस्ट किये थे बता दें कि इसके प्रीमियर के बाद से ही लोग इस फिल्म को काफी पसंद कर रहे हैं और फिल्म का ट्रेलर काफी एमोशनल कर देने वाला है हाला कि इन दुनों प्रियंका चोपणा भारत में है और किसी प्रोजेक्ट पर काम कर रही है हाल ही में प्रियंका चोपणा को क्वांटिको सीजन 3 के ट्रेलर में देखा गया था जिसमें प्रियंका एक अलग अवतार में ही नजरा रही थी बता दे कि क्वांठिको के सीजन में प्रियंका को पूरे विश्व में पसंद किया जाता है इस समय प्रियंका एक बड़ी से लेब रेटी है और बॉलिवुट से हॉलिवुड हर जगय काम कर रही है बता दे कि अफवाहों का बाजार गर्म है और सुनने में आया है कि प्रियंका चोपणा बहुत फिल्म कृष्टार में नजर आने वाली है जिसको राकेश रोशन बना रहे है और रितिक रोशन लीड रोल में नजर आएंगे पिछली फिल्मों की बात की जाए तो प्रियंका चोपणा कृष्टी में नजर आई थी उसके बाद से प्रियंका ने बॉलिवुड में एक कम ही फिल्में की है और हॉलिवुड में व्यस्त रहती है पर अब वो वापस आने वाली है